हेलो स्टूडेंट्स, मैं Rupali SH आज आप सभी को NCERT Sanskrit Class -7th के पाठ 10 का अभ्यास कार्य समझाने जा रही हूँ। तो आइए पाठ 10 का अभ्यास कार्य प्रारंभ करते हैं। प्रश्न नंबर 1 में हमें दिया गया है उच्चारणम कुरुत। इसका मतलब होता है उच्चारण करो। हमें ये पद दिए गए हैं, इन पदों का हमें उच्चारण करना है। मैं इनका हिंदी अर्थ भी समझा रही हूँ, आप लोग इसको ध्यान से समझना। दुर्भिक्षे मतलब अकाल पड़ने पर, राष्ट्र विप्लवे मतलब राष्ट्र पर आपदा आने पर, विश्वबंधुत्वम मतलब संसार के प्रति भाईचारा, विश्वसंति मतलब विश्वास करते हैं, उपेक्षा भावम मतलब उपेक्षा की भावना, विद्वेषस्य मतलब द्वेष का या फिर शत्रुता का, ध्यातव्यम मतलब ध्यान देना चाहिए, दुख भाग मतलब दुख का भागी, प्रदर्शयन्ति मतलब प्रदर्शित करते हैं। अब प्रश्न नंबर 2 देखिए, मंजूषातः समानार्थक पदानि चित्वा लिखत। इसका मतलब होता है मंजूषा से समानार्थी पद चुनकर लिखो। मंजूषा में ये समानार्थी पद दिए गए हैं, हमें इनको चुनकर यहाँ पर लिखना है। ठीक है, तो सबसे पहले हम इनका मतलब समझ लेते हैं। परस्य मतलब दूसरे का, दुखम मतलब दुख, आत्मानम मतलब अपना, बाधितः मतलब रुका हुआ, परिवारः मतलब परिवार, संपन्नम मतलब संपन्न, त्यक्त्वा मतलब त्याग कर या फिर छोड़कर, संपूर्णे मतलब संपूर्ण। अब देखो स्वकीयम, स्वकीयम का मतलब होता है अपना, तो इसका समानार्थी पद होगा आत्मानम, इसका मतलब भी होता है अपना। अवरुद्धः, अवरुद्धः का मतलब होता है रुका हुआ, तो इसका समानार्थी पद होगा बाधितः, बाधितः का मतलब भी होता है रुका हुआ। कुटुंबकम, कुटुंबकम का मतलब होता है परिवार, तो इसका समानार्थी पद होगा परिवारः, इसका मतलब भी होता है परिवार। नेक्स्ट देखो अन्यस्य, अन्यस्य का मतलब होता है दूसरे का, तो इसका समानार्थी पद होगा परस्य, परस्य का मतलब भी होता है दूसरे का।
नेक्स्ट देखो, अपहाय। अपहाय का मतलब होता है छोड़कर, तो इसका समानार्थी पद होगा त्यक्त्वा। त्यक्त्वा का मतलब भी होता है छोड़कर या फिर त्याग कर। नेक्स्ट समृद्धम। समृद्धम का मतलब होता है संपन्न और इसका समानार्थी पद होगा संपन्नम। संपन्नम का मतलब भी होता है संपन्न। नेक्स्ट देखो कष्टम, तो इसका समानार्थी पद होगा दुखम। दुखम। नेक्स्ट देखो निखिले। निखिले का मतलब होता है संपूर्ण, तो इसका समानार्थी पद होगा संपूर्ण। संपूर्ण का मतलब भी होता है संपूर्ण। संपूर्ण। हमें प्रश्न नंबर दो में दिया गया था मंजूषा से समानार्थी पद को चुनकर लिखो। ठीक है, ये मंजूषा में समानार्थी पद दिए गए थे, हमें इनको चुनकर लिखना था। ठीक, आया समझ में। अब प्रश्न नंबर तीन में देखो, रेखांकितानि पदानि संशोध्य लिखत। इसका मतलब होता है रेखांकित पदों को शुद्ध करके लिखो। ठीक है, ये जहाँ जहाँ पर अंडरलाइन दी गई है हमें इनको शुद्ध करके लिखना है, ये हमारे गलत है, हमें इनको क्या करना है, सही करना है। ठीक, अब देखो यहाँ पर क में हमें दिया गया है छात्राः क्रीड़ा क्षेत्रे कंदुकात् क्रीडन्ति। इसका मतलब होता है छात्र खेल के मैदान में गेंद से खेलते हैं। अंडरलाइन कंदुकात पर की गई है। कंदुकात पंचमी विभक्ति एक वचन है। ठीक है, पंचमी विभक्ति अपादान कारक होती है। अपादान कारक मतलब संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से अलग होने का भाव प्रकट होता है उसे अपादान कारक कहते हैं। इसका कारक चिन्ह से अलग होने के अर्थ में है, परंतु यहाँ पर बच्चे गेंद से खेल रहे हैं, अर्थात गेंद के साथ खेल रहे हैं। यहाँ पर गेंद एक साधन है जिसकी सहायता से बच्चे खेल रहे हैं, तो यहाँ पर तृतीया विभक्ति लगेगी। ठीक है, यहाँ पर हमें कौन सी विभक्ति दी गई है, पंचमी विभक्ति दी गई है। तो यहाँ पर कौन सी विभक्ति लगेगी, तृतीया विभक्ति लगेगी। तृतीया विभक्ति करण कारक होती है, इसका कारक चिन्ह से के द्वारा होता है। तो कंदुकात की जगह तृतीया विभक्ति का एक वचन कंदुकेन आएगा, क्योंकि बच्चे गेंद के साथ खेल रहे हैं, गेंद से अलग नहीं हो रहे हैं। ठीक, आया समझ में? तो हम क्या लिखेंगे, हम लिखेंगे छात्राः क्रीडाक्षेत्रे कंदुकात की जगह हम लिखेंगे कंदुकेन। कंदुकेन क्रीडन्ति। छात्र खेल के मैदान में गेंद से खेलते हैं। ठीक, आया समझ में? कंदुकात पंचमी विभक्ति थी, जो अशुद्ध पद था, हमने इसको शुद्ध करके क्या लिखा है? कंदुकेन लिखा है। कंदुकेन तृतीया विभक्ति का एक वचन है। ठीक, आया समझ में? अब ख में देखो, ते बालिकाः मधुरम गायन्ति। यहाँ पर ते पर अंडरलाइन की गई है, जो कि अशुद्ध पद है। ठीक, अब देखो बालिकाः हमारा क्या है? स्त्रीलिंग शब्द है और प्रथमा विभक्ति बहुवचन है। ठीक है, और ते प्रथमा विभक्ति का द्विवचन है। अब देखो यहाँ पर देखना, देखो तत् का मतलब होता है वह। वह एक सर्वनाम शब्द है जिसके शब्द रूप तीनों लिंगों में होते हैं, पुल्लिंग में, स्त्रीलिंग में और नपुंसकलिंग में। ठीक है, तो हमें ते दिया गया है जो प्रथमा विभक्ति का द्विवचन है और बालिका क्या है? प्रथमा विभक्ति का बहुवचन है। ठीक है, तो ते की जगह क्या आना चाहिए? ताहा आना चाहिए। अब देखो पुल्लिंग में भी ते दिया गया है, बालिका क्या है? स्त्रीलिंग शब्द है और नपुंसकलिंग में भी ते दिया गया है, पर बालिका क्या है? स्त्रीलिंग शब्द है। इसी कारण से हमने क्या करा है? प्रथमा विभक्ति का बहुवचन लिया है और वो भी कौन से इसमें? स्त्रीलिंग में। ठीक है, क्योंकि बालिका हमारी क्या है? स्त्रीलिंग, प्रथमा विभक्ति और बहुवचन है। ठीक है, इसी कारण से हम क्या लिखेंगे? ताहा लिखेंगे। ताहा बालिकाः मधुरम गायन्ति। ताः बालिकाः मधुरम गायन्ति। देखो बच्चों, एक बात ध्यान से समझना, जब भी कोई सर्वनाम शब्द संज्ञा शब्द के पहले आकर उस संज्ञा शब्द की विशेषता बताता है, तब वह सर्वनाम सार्वनामिक विशेषण कहलाता है। तो इस प्रकार यहाँ वाक्य में प्रयुक्त सर्वनाम ताहा सार्वनामिक विशेषण है तथा संज्ञा बालिकाः विशेष्य है। ठीक है, ताहा सार्वनामिक विशेषण है और बालिका विशेष्य है। एक और बात ध्यान रखना, संस्कृत में विशेष्य का जो भी लिंग विभक्ति वचन होगा वही विशेषण का भी लिंग विभक्ति वचन होगा। अब देखो, बालिकाः।
स्त्रीलिंग, प्रथमा विभक्ति और बहुवचन थी। तो ताहा भी क्या है? स्त्रीलिंग, प्रथमा विभक्ति और बहुवचन। ताहा सार्वनामिक विशेषण है और बालिका विशेष्य है। ठीक, आया समझ में? अब ग में देखो, अहम पुस्तकालयेन पुस्तकानि आनयामि। इसका मतलब होता है मैं पुस्तकालय से पुस्तकें लाता हूँ। अंडरलाइन पुस्तकालयन पर की गई है। पुस्तकालयन एक अशुद्ध पद है, हमें इसको शुद्ध करके लिखना है। ठीक है, पुस्तकालयन में तृतीया विभक्ति एक वचन लगा हुआ है। तृतीया विभक्ति करण कारक होती है, इसका कारक चिन्ह से के द्वारा होता है। करण कारक का मतलब जिसकी सहायता से काम किया जाता है। यहाँ पर पुस्तकालय से पुस्तकें अलग हो रही है, इसलिए यहाँ पर पंचमी विभक्ति का एक वचन आएगा। पंचमी विभक्ति का कारक चिन्ह से होता है अलग होने के अर्थ में। इसी कारण यहाँ पर तृतीया विभक्ति का एक वचन न आते हुए पंचमी विभक्ति का एक वचन पुस्तकालयात आएगा, क्योंकि पुस्तकालय से पुस्तकें अलग हो रही है। ठीक है, तो हम क्या लिखेंगे? हम लिखेंगे अहम पुस्तकालयात पुस्तकानि आनयामि। इसका मतलब होता है मैं पुस्तकालय से पुस्तकें लाता हूँ। ठीक है, पुस्तकालयात पंचमी विभक्ति एक वचन है और पुस्तकालयन तृतीय विभक्ति एक वचन है। ठीक है, यहाँ पर दिया गया है पुस्तकालय से पुस्तकें अलग हो रही है, इसी कारण से हमने यहाँ पर पंचमी विभक्ति का एक वचन लगाया है। अब घ में देखो, त्वम किम नाम। इसका मतलब होता है तुम क्या नाम। अंडरलाइन त्वम पर की गई है जो कि अशुद्ध है, हमें इसको शुद्ध करके लिखना है। ठीक है, त्वम प्रथमा विभक्ति एक वचन है। ठीक, अब देखो यदि हम किसी का नाम पूछते हैं तो हम ऐसा बोलते हैं क्या, तुम क्या नाम है? हम ऐसा बोलते हैं तुम्हारा क्या नाम है, है ना। तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पर, त्वम की जगह हम लिखेंगे तव। ठीक है, तुम्हारा को संस्कृत में तव कहते हैं। तव किम नाम, इसका मतलब होता है तुम्हारा क्या नाम है। ठीक है, तव षष्ठी विभक्ति एक वचन है। ठीक है, और त्वम प्रथमा विभक्ति एक वचन है। ठीक, आया समझ में? अब अंग में देखो, गुरुम नमः, इसका मतलब होता है गुरु को नमस्कार है। अंडरलाइन गुरुम पर की गई है, गुरुम द्वितीय विभक्ति एक वचन है। परंतु एक बात हमेशा याद रखना, नमः के योग में चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग करते हैं, इसलिए यहाँ पर गुरुम की जगह चतुर्थी विभक्ति का एक वचन गुरुवे लिखेंगे। ठीक है, गुरुवे नमः। आपको जहाँ पर भी नमः दिख जाएगा उसके योग में चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग करना है। ठीक, आया समझ में? गुरु को नमस्कार है। ठीक, आया समझ में? अब प्रश्न नंबर चार देखिए। प्रश्न नंबर चार में हमें दिया गया है मंजूषातः विलोम पदानि चित्वा लिखत। इसका मतलब होता है मंजूषा से विलोम पद चुनकर लिखो। हमें ये मंजूषा में विलोम पद दिए गए हैं, हमें इनको चुनकर लिखना है। ठीक है, तो हम सबसे पहले इनका मतलब समझ लेते हैं। अधुना, अधुना का मतलब होता है अब। मित्रतायाः, इसका मतलब होता है मित्रता की। लघु चेतसाम, इसका मतलब होता है छोटी सोच वालों का या फिर क्षुद्र हृदय वालों का। ठीक, गृहीत्वा, इसका मतलब होता है ग्रहण करके या फिर लेकर। दुखिनः, इसका मतलब होता है दुखी। दानवाहा, इसका मतलब होता है दानव। अब देखो यहाँ पर शत्रुतायाः, इसका मतलब होता है शत्रुता की, तो इसका विलोम पद क्या होगा? इसका विलोम पद होगा मित्रतायाः, इसका मतलब होता है मित्रता की। अब नेक्स्ट देखो, पुरा, पुरा का मतलब होता है पहले, तो इसका विलोम पद आएगा अधुना, अधुना का मतलब होता है अब। नेक्स्ट देखो, मानवाहा, मानवाहा का मतलब होता है मनुष्य, तो इसका विलोम पद आएगा दानवाहा, दानवाहा का मतलब होता है दानव। नेक्स्ट दिया गया है उदार चरितानाम, इसका मतलब होता है उदार चरित्र वालों का, तो इसका विलोम पद क्या होगा? लघु चेतसाम, इसका मतलब होता है छोटी सोच वालों का। ठीक है, अब नेक्स्ट दिया गया है सुखी नः, इसका मतलब होता है सुखी, तो इसका विलोम पद क्या होगा? दुखी नः। ठीक है, दुखी नः का मतलब होता है दुखी। अब हमें नेक्स्ट दिया गया है अपहाय, इसका मतलब होता है छोड़कर, तो इसका विलोम पद क्या होगा? गृहीत्वा, गृहीत्वा का मतलब होता है ग्रहण करके।
ठीक, हमें प्रश्न नंबर चार में क्या दिया गया था? मंजूषा से विलोम पदानी चुनकर लिखो। हमें मंजूषा में विलोम पद दिए गए थे, हमें इनको चुनकर यहाँ पर लिखना था। ठीक, आया समझ में? अब प्रश्न नंबर पाँच में देखिए, प्रश्न नंबर पाँच में हमें दिया गया है अधोलिखित पदानाम लिंगम विभक्तिम वचनंच लिखत। इसका मतलब होता है निम्नलिखित पदों के लिंग, विभक्ति और वचन लिखो। हमें यहाँ पर पद दिए गए हैं, हमें इनका लिंग बताना है, विभक्ति बतानी है और वचन बताना है। ठीक, अब देखो यहाँ पर बंधुहु, बंधुहु का मूल शब्द बंधु है, ये उकारांत पुल्लिंग शब्द है। ठीक है, कौन सा लिंग है ये? उकारांत पुल्लिंग। तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पर? पुल्लिंगम। ये प्रथमा विभक्ति है, हम लिखेंगे यहाँ पर प्रथमा। और इसका वचन क्या है? इसका वचन है एक वचन है। ठीक है, तो हम यहाँ पर लिखेंगे एक वचनम। ठीक है, बंधुहु पुल्लिंग पद है, प्रथमा विभक्ति है और एक वचन है। ठीक है, बंधुहु का मतलब होता है भाई। अब नेक्स्ट देखो देशान। देशान का मूल शब्द देश है, ये अकारांत पुल्लिंग है, तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे? पुल्लिंगम। देशान का मतलब होता है देशों को, तो ये कौन सी विभक्ति हुई? ये द्वितीय विभक्ति हुई। ठीक है, और इसका वचन क्या हुआ? इसका वचन हुआ बहुवचन। ठीक है, देशान पुल्लिंग पद है, द्वितीय विभक्ति है और बहुवचन है। ठीक, अब नेक्स्ट देखो घृणायाः। घृणायाः का मूल शब्द घृणा है, ये आकारांत स्त्रीलिंग पद है, तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे? स्त्रीलिंगम। घृणायाः का मतलब होता है घृणा की, तो ये कौन सी विभक्ति हुई? ये षष्ठी विभक्ति हुई। ठीक है, षष्ठी विभक्ति। और इसका वचन क्या हुआ? इसका वचन हुआ एक वचन। ठीक है, घृणायाः स्त्रीलिंग, षष्ठी विभक्ति और एक वचन है। ठीक, अब नेक्स्ट देखो कुटुंबकम। कुटुंबकम का मतलब होता है परिवार। कुटुंबकम अकारांत नपुंसकलिंग पद है, तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे? नपुंसकलिंगम। ये प्रथमा द्वितीय विभक्ति है, तो हम यहाँ पर लिखेंगे प्रथमा और द्वितीया। ठीक है, और ये कौन सा वचन है? ये एक वचन है। ठीक, एक वचनम। अब देखो कुटुंबकम नपुंसकलिंग पद है, प्रथमा द्वितीय विभक्ति है और एक वचन है। ठीक, अब नेक्स्ट देखो रक्षायाम। रक्षायाम का मूल शब्द रक्षा है, ये आकारांत स्त्रीलिंग पद है। कौन सा लिंग है ये? आकारांत स्त्रीलिंग है, तो हम लिखेंगे स्त्रीलिंगम। इसका मतलब होता है रक्षा में। तो ये कौन सी विभक्ति हुई? ये सप्तमी विभक्ति हुई। ठीक है, तो हम लिखेंगे सप्तमी। ठीक, अब ये कौन सा वचन हुआ? ये एक वचन हुआ, तो हम लिखेंगे एक वचनम। ठीक है, रक्षायाम का मूल शब्द रक्षा है, ये आकारांत स्त्रीलिंग शब्द है और ये सप्तमी विभक्ति है और एक वचन है। रक्षायाम का मतलब होता है रक्षा में, इसी कारण से इसकी विभक्ति कौन सी हुई? सप्तमी। ठीक है, अब लास्ट देखो ज्ञान विज्ञानयोः, इसका मतलब होता है ज्ञान विज्ञान के। ये अकारांत नपुंसकलिंग है, तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे? नपुंसकलिंगम। ठीक है, नपुंसकलिंगम। ठीक है, ये कौन सी विभक्ति है? ये षष्ठी और सप्तमी विभक्ति है। ठीक है, तो हम यहाँ पर लिखेंगे षष्ठी और सप्तमी। ठीक, और ये कौन सा वचन है? ये द्विवचन है। ठीक, तो हम यहाँ पर लिखेंगे द्विवचनम।
ठीक, ज्ञान विज्ञानयोः नपुंसकलिंगम है, षष्ठी सप्तमी विभक्ति है और द्विवचन है। ठीक, आया समझ में? प्रश्न नंबर पाँच में हमें दिया गया था निम्नलिखित पदों के लिंग विभक्ति और वचन लिखने थे। ठीक है, आया समझ में? अब प्रश्न नंबर छः में देखिए, प्रश्न नंबर छः में हमें दिया गया है कोष्टकेषु दत्तेषु शब्देषु समुचितां विभक्तिं योजयित्वा रिक्त स्थानानि पूरयत। इसका मतलब होता है कोष्टक में दिए गए शब्दों में उचित विभक्ति जोड़कर रिक्त स्थानों की पूर्ति करो। हमें कोष्टक में पद दिए गए हैं, हमें इनमें उचित विभक्ति का प्रयोग करके इन रिक्त स्थानों की पूर्ति करना है। ठीक, अब देखो यहाँ पर हमें क में एक उदाहरण दिया गया है, विद्यालयम उभयतः वृक्षाः सन्ति, और हमें पद दिया गया है विद्यालय। अब इसका मतलब होता है विद्यालय के दोनों ओर पेड़ है। आप लोग सोच रहे होंगे यहाँ पर तो विद्यालय के आया हुआ है, के तो षष्ठी भक्ति का कारक चिन्ह होता है, यहाँ पर तो विद्यालय से आना चाहिए था, परंतु यहाँ विद्यालयम आया हुआ है, विद्यालयम द्वितीय विभक्ति है, इसका मतलब विद्यालय को होता है। यह तो गलत है। ऐसा क्यों हुआ? इसके पीछे एक बहुत बड़ा कारण है। विद्यालयम के बाद आने वाला पद उभयतः, उभयतः जो कि एक उपपद विभक्ति का पद है। अब ये उपपद विभक्ति क्या होती है, ये एक नया टॉपिक है जो कि हम इस सिलेबस में पहली बार समझेंगे। अब ध्यान से समझना, पद के आधार पर प्रयोग की गई विभक्ति को उपपद विभक्ति कहते हैं। अब हम इसे आसान भाषा में समझते हैं। देखिए बच्चों, जब हम संस्कृत पढ़ते हैं तब कभी-कभी संस्कृत के वाक्यों में कुछ ऐसे विशेष शब्द मौजूद होते हैं जिनकी मौजूदगी के कारण उनके पहले आने वाले शब्दों में जो विभक्ति आनी चाहिए वह विभक्ति न आकर कोई दूसरी ही विभक्ति प्रयोग की गई होती है। ऐसे विशेष पदों को ही उपपद विभक्ति कहते हैं। अब देखो यहाँ पर षष्ठी विभक्ति का एक वचन विद्यालय से आना चाहिए था, परंतु उभयतः विशेष पद है जिसके कारण विद्यालय से न आते हुए द्वितीय विभक्ति का एक वचन विद्यालयम आया हुआ है। अब ऐसे कौन-कौन से पद हैं जो किसी खास विभक्ति को अपनी ओर आकर्षित करते हैं? देखो यहाँ पर आपकी बुक में पेज नंबर नाइन्टी, नाइन्टी पर उपपद विभक्ति का एक छोटा सा टॉपिक दिया गया है। ठीक है, अब देखो ध्यान से समझना, ऐसी कौन-कौन से पद हैं जो कि खास विभक्ति को अपनी ओर आकर्षित करते हैं? उभयतः इसका मतलब होता है दोनों तरफ, परितः इसका मतलब होता है चारों तरफ, सर्वतः इसका मतलब होता है सभी तरफ, प्रति का मतलब होता है की ओर, निकसा का मतलब होता है समीप में, धिक का मतलब होता है निंदा। इन सभी के योग में द्वितीय विभक्ति का प्रयोग करते हैं। मतलब कि ये पद आपको कहीं पर भी दिख जाए, इनके पहले आपको द्वितीय विभक्ति लगानी है। ठीक, आया समझ में? उभयतः, परितः, सर्वतः, प्रति, निक्सा और धिक, ये पद आपको कहीं पर भी दिख जाए तो इनके पहले आपको द्वितीय विभक्ति का प्रयोग करना है। ठीक, इसी प्रकार नमः, इसका मतलब होता है नमस्कार। नमः के योग में चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग करते हैं। आपको जहाँ पर भी नमः पद दिख जाए उसके पहले चतुर्थी विभक्ति लगानी है। अब देखो यहाँ पर गुरुम नमः लिखा हुआ था और गुरुम हमारा अशुद्ध था, हमने उसको शुद्ध करके क्या करा था, गुरुवे नमः। नमः के पहले हमने चतुर्थी विभक्ति लगाई थी। ठीक, और देखो यहाँ पर ऊपरी ही का मतलब होता है ऊपर, अधः का मतलब होता है नीचे, अंतः का मतलब होता है भीतर। इनके योग में आपको षष्ठी विभक्ति का प्रयोग करना है। ऊपरी ही, अधः, अंतः, आपको जहाँ पर भी दिख जाए उनके पहले आपको क्या करना है, षष्ठी विभक्ति लगानी है। ठीक, आया समझ में? और भी ऐसे बहुत सारे उपपद विभक्तियां हैं, परंतु जितना सिलेबस में दिया गया है मैं उतना ही समझा रही हूँ। अब हम अपने प्रश्न पर आते हैं। अब देखो इसी प्रकार यहाँ पर दिया गया है उभयतः गोपालिकाः और हमें पद दिया गया है कृष्ण। इसका मतलब होता है दोनों ओर गोपियां हैं। तो यहाँ पर क्या आएगा, यहाँ पर आएगा कृष्णम। कृष्ण की द्वितीय विभक्ति आएगी कृष्णम। क्यों आएगी? उभयतः एक विशेष पद है जिसके कारण यहाँ पर कृष्ण की द्वितीय विभक्ति आएगी कृष्णम। इसका मतलब होता है कृष्ण के दोनों ओर गोपियां हैं। ठीक, आया समझ में? अब ख में देखो ग्रामम परितः गोचारण भूमि ही और हमें पद दिया गया है ग्राम। इसका मतलब होता है गांव के चारों ओर गोचारण भूमि है। यहाँ पर परितः दिया गया है। परितः के योग में द्वितीय विभक्ति का प्रयोग होता है। मैंने अभी आपको बताया उभयतः, परितः, सर्वतः, प्रति, निक्सा और धिक, इन सब के पहले द्वितीय विभक्ति का प्रयोग होता है। इसी कारण से ग्राम की द्वितीय विभक्ति ग्रामम लगी है। ठीक, अब यहाँ पर देखो परितः भक्ताः, इसका मतलब होता है चारों ओर भक्त है और हमें पद दिया गया है मंदिर। तो हम क्या करेंगे, मंदिर की द्वितीय विभक्ति लिखेंगे मंदिरम। मंदिरम।
मंदिर के चारों ओर भक्त है। क्यों? परितः हमारा क्या है? विशेष पद है। ठीक है, इसके पहले क्या आएगा? द्वितीय विभक्ति का हम प्रयोग करेंगे। ठीक, अब ग में देखो, सूर्याय नमः, और हमें पद दिया गया है सूर्य। नमः के योग में चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग करते हैं। ठीक, मैंने अभी आपको बता दिया। अब देखो यहाँ पर हमें दिया गया है नमः और पद दिया गया है गुरु, तो गुरु की चतुर्थी विभक्ति क्या होगी? गुरुवे। ठीक है, गुरुवे नमः, गुरु को नमस्कार है। ठीक, अब घ में देखो, वृक्षस्य उपरि खगाः, इसका मतलब होता है पेड़ के ऊपर पक्षी है, और पद दिया गया है वृक्ष, और इसमें कौन सी विभक्ति लगाई है? षष्ठी विभक्ति लगाई है। क्यों लगाई है? उपरी, अधः, अंतः, इनके योग में षष्ठी विभक्ति का प्रयोग करते हैं। मैंने अभी आपको बता दिया था। अब देखो यहाँ पर लिखा हुआ है उपरी सैनिकः, इसका मतलब होता है ऊपर सैनिक है, और हमें पद दिया गया है अश्व, तो हम क्या करेंगे? अश्व की षष्ठी विभक्ति का प्रयोग करेंगे। अश्व की षष्ठी विभक्ति होती है अश्वस्य। अश्व के ऊपर सैनिक है, क्योंकि ऊपरी हमारा क्या है? उपपद विभक्ति का पद है, इसी कारण से हमने क्या करा है? अश्व में षष्ठी विभक्ति लगाई है। ठीक, आया समझ में? अब प्रश्न नंबर सात में देखिए, कोष्ठकात् समुचितम पदम चित्वा रिक्त स्थानानि पूरयत। इसका मतलब होता है कोष्ठक से उचित पद चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। ठीक है, अब क में देखो, हमें दिया गया है नमः। नमः का मतलब होता है नमस्कार है, और हमें कोष्ठक में दिए गए हैं हरिम और हरिये। हरिम का मतलब होता है हरि को, ये द्वितीय विभक्ति एक वचन है। हरिये का मतलब होता है हरि को, ये चतुर्थी विभक्ति एक वचन है। परंतु यहाँ पर नमः दिया गया है, नमः के योग में चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग करते हैं। तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे? हम यहाँ पर लिखेंगे हरये, मतलब हरि को नमस्कार है। ठीक, अब ख में देखो, परितः कृषि क्षेत्राणि सन्ति, इसका मतलब होता है चारों ओर खेत है, और हमें पद दिए गए हैं ग्रामस्य और ग्रामम। ग्रामस्य का मतलब होता है गांव के, ये षष्ठी विभक्ति एक वचन है, और ग्रामम का मतलब होता है गांव को, ये द्वितीय विभक्ति और एक वचन है। परंतु परितः के योग में हमेशा द्वितीय विभक्ति का प्रयोग करते हैं, इसी कारण से क्या आएगा? ग्रामम आएगा।
ग्रामं परितः कृषि क्षेत्राणि सन्ति। गांव के चारों ओर खेती है। ठीक है, इसका अर्थ कुछ भी बने, पर यहाँ पर परितः दिया गया है, इसी कारण से हमने कौन सी विभक्ति लगाई है? द्वितीय विभक्ति लगाई है। ठीक है, अब ग में देखो नमः। नमः का मतलब होता है नमस्कार है, और हमें कोष्टक में दिया गया है अम्बायाः और अम्बायाई। अम्बायाई चतुर्थी विभक्ति है, नमः के योग में चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग करते हैं, और अम्बायाई हमारी चतुर्थी विभक्ति है। ठीक है, तो हम क्या लिखेंगे? अम्बायाई, अम्बायाई नमः मतलब कि अम्बा को नमस्कार है। ठीक, अब नेक्स्ट देखो घ में हमें दिया गया है उपरी अभिनेता अभिनयम करोति। इसका मतलब होता है ऊपर अभिनेता अभिनय करता है, और हमें कोष्टक में दिया गया है मंचस्य और मंचम। मंचस्य षष्ठी विभक्ति का एक वचन है और मंचम द्वितीय विभक्ति का एक वचन है, पर ऊपरी के योग में हमेशा कौन सी विभक्ति लगती है? षष्ठी विभक्ति लगती है। तो हम क्या लिखेंगे? मंचस्य। मंचस्य उपरि अभिनेता अभिनयम करोति। मंच के ऊपर अभिनेता अभिनय करता है। ठीक है, मंचस्य कौन सी विभक्ति है? षष्ठी विभक्ति है। ठीक, अब लास्ट अंग में देखो उभयतः पुत्रो स्तः। इसका मतलब होता है दोनों ओर पुत्र है, और हमें कोष्ठक में दिया गया है पितरम और पितुः। पितरम द्वितीय विभक्ति का एक वचन है और पितुः पंचमी षष्ठी विभक्ति का एक वचन है। उभयतः के योग में कौन सी विभक्ति लगती है? द्वितीय विभक्ति लगती है। तो हम क्या लिखेंगे? पितरम। पितरम उभयतः पुत्रौ स्तः। इसका मतलब होता है पिता के दोनों ओर पुत्र है। ठीक, प्रश्न नंबर सात में हमें क्या करना था? कोष्टक से उचित पद को चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी थी। ठीक, आया समझ में? इस प्रकार हमारा पाठ दस का अभ्यास कार्य समाप्त होता है। आप लोगों को इस पाठ में कुछ भी प्रॉब्लम हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं, और यदि आप लोगों को मेरा पढ़ाना समझ में आया हो तो आप मेरे वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिए। Thank you.